बार फिर से स्वागत है प्रयास के इस यूट्यूब चैनल पे। और आज हम आपके सामने एक बहुत अच्छा वीडियो लेके आए हैं, क्योंकि आज हुई थी vidhansabha aro/aro का exam 2021 और आर ओ exam का मुझे पेपर मिला है और जिसके ऊपर मैं आपको आज बताने वाला हूँ बहुत सारे इंटरेस्टिंग पॉइंट। तो वीडियो पूरा देखिएगा और अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा, है ना। सो, आगे चलते हैं। तो सबसे पहली चीज़ थी कि आज पेपर हुआ जिसके अंदर आर ओ exam का जिसका मुझे पेपर मिला और पेपर मैं थोड़ा आपको बता देना चाहता हूँ जिसके अंदर अराउंड हंड्रेड क्वेश्चंस थे और पहले जो फिफ्टी क्वेश्चंस थे वो बेसिकली जीएस के थे और आखिरी वाले जो फिफ्टी क्वेश्चंस थे वो हिंदी के थे, ठीक है। Paper around easy to moderate था जो मुझे लगा और मैनेजेबल था अराउंड। अगर आप इजी क्वेश्चन समझे तो thirty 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 question easy question थे, यानी कि सिक्सटी ईजी क्वेश्चन थे अगर आप थोड़ी बहुत तैयारी करके जाते हैं। और अगर आप बहुत अच्छी तैयारी कर लेते हैं तो आप आराम से जो है दोनों सेक्शन में चालीस के ऊपर क्वेश्चन कर लेंगे, यानी कि अराउंड eighty to eighty five question आप इजीली कर सकते हैं अगर आप बहुत अच्छी तैयारी करके गए हैं। क्योंकि जो मुझे मैंने पाया कि पहला जो सेक्शन था उसमें सात से आठ क्वेश्चन थोड़े टफ थे, क्योंकि आप क्वेश्चन गलत भी कर सकते हैं। तो जो एक रफ स्केच मैं बना सकता हूँ वो यही है कि अच्छी तैयारी कोई अगर करेगा तो वो कर सकता है अराउंड एट्टी क्वेश्चंस और एट्टी प्लस क्वेश्चन भी कर सकता है, ठीक है। तो खैर कट ऑफ की हम कोई बात नहीं करने वाले हैं, क्योंकि कट ऑफ जो है वो एक मुझे नहीं पता कि वो हमेशा कुछ ना कुछ अलग ही रहता है यूपी का, ठीक है। तो हम उस पर कोई बात नहीं करेंगे, पर हाँ ये है कि अगर आप एटी क्वेश्चन आराम से अच्छे सही करके आए तो आप होने के चांसेस आपके बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। तो आगे चलते हैं। सबसे पहली चीज़ है कि हमें इसके अंदर क्या सीखने को मिलता है। तो जैसे मैंने लिखा है रिफ्लेक्शंस और लर्निंग। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि क्वेश्चन पेपर हमको एनालाइज करना ज़रूरी है बाकी एग्जाम्स में क्या पूछा जा रहा है, क्योंकि उससे क्या पता चलता है, एग्जामिनर का माइंडसेट पता चलता है। अगर आप युद्ध करने जा रहे हैं तो आपको पता करना पड़ेगा ना कि दूसरा कैसा सोच रहा है। तो आइए हम देखते हैं माइंडसेट कैसा था एग्जामिनर का और जो हम तैयारी करने वाले हैं ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जनवरी से वो कैसे उसके साथ मैच करती है, और आपको मज़ा आने वाला है इस वीडियो में, देखिएगा ज़रूर। तो सबसे पहली चीज़ है कि first P I N etcetera ये सब छाया रहा करंट अफेयर्स में। जैसे मैंने आपको पहले ही बताया था और पहले भी बहुत सारे वीडियोस बनाए जो हम लोग पुराने यहाँ पे स्टूडेंट्स हैं वो सब जानते हैं कि प्रयास ने जो पहले हमारे जो वीडियोस थे उसके अंदर किस तरीके से मैंने आपको एक एक पॉइंट समझाया था करंट अफेयर्स में क्या क्या इंपॉर्टेंट होता है। अभी मैं आपको दिखाऊंगा अभी एक स्लाइड बहुत अच्छा सा कि किस तरीके से वही सारे क्वेश्चंस आए और उसी सारी थीम्स पे आए जिन पे हमें तैयारी करनी है, ठीक है। तो जैसे कि आप देखिए ये वाला क्वेश्चन देखिए, India's first cyber crime prevention unit. अब अगर आपने अलग से बना रखा होगा फर्स्ट का तो आप आराम से क्वेश्चन कर लेते कि नहीं कर लेते। बहुत ईजी क्वेश्चन था, गांधीनगर इसका आंसर था वैसे। और यहाँ पे देखिए ये तो अब बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन था, सितंबर वन से आया था ये और आयुष्मान खुराना इसका आंसर था। और अभी मैं आपको दिखाऊंगा, कल जो मैं आपको नोट्स दिखाया था ना वीडियोज़ में, ये क्वेश्चन वहीं से आया। तो मानना पड़ेगा आप लोगों को, और मुझे भी बहुत अच्छा लगा जब मैंने इस क्वेश्चन को देखा बाद में कि ये क्वेश्चन जो है साफ साफ हमारे नोट से ही आ गया। तो जो हमारा अप्रोच है वो एकदम सही है। तो ट्वेंटी सेवन से जो क्लासेस हो रही है ना स्टूडेंट्स, आप बिल्कुल उसको ज्वाइन करें। और मैं आपको बता रहा हूँ अगर आपने अच्छे से कर लिया ना उसको तो आप इस साल बिल्कुल एक गवर्नमेंट नौकरी निकाल लेंगे, ठीक है, गारंटीड है ये, अगर आपने अच्छे से मेहनत कर ली और जो है पूरी सारी चीज़ें जो कर ली जो मैं आपको बताता जाऊँगा वीडियोज़ में, ठीक है। अब आगे देखिए, मैं आगे आपको दिखाता हूँ, पर उससे पहले, इससे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि कल जो मैंने आपको एक अपना नोट्स दिखाए थे जो कि हम पेड ग्रुप में देने वाले हैं, वो कैसे थे और उसमें क्वेश्चन कहाँ से आया। तो देखिए, जैसे कि ये है, मैंने एक ये मैंने बनाया था, है ना, यही आप लोगों को कल दिखाया रहा था ना मैं स्क्रीनशॉट पे। तो इसके अंदर क्या था, देखिए यहाँ पे क्वेश्चन देखिए मैंने बनाया था, यहाँ फेमस में, जो इस बार फेमस रहा सितंबर के मंथ में 2020 में। तो आप यहाँ पे देखिए मैंने लिखा हुआ था आयुष्मान, है ना, as UNICEF advocate for children, Anshuman मैंने लिख दिया है, है ना, पर वो आयुष्मान खुराना है, स्पेलिंग मिस्टेक है, पर अंशुमान मतलब आयुष्मान खुराना जो था वही एक वो था जो ये था। मतलब अगर आप ये पढ़ के गए होंगे नोट्स, या मैंने भी इसको पढ़ा होता और एग्जाम दिया होता, तो मैं आपको सच बता रहा हूँ ईजिली जो है ये मैं क्वेश्चन को बहुत ईजिली से कर लेता, है ना। तो और यहाँ पे देखिए हाईएस्ट, फर्स्ट, फास्टेस्ट, यहाँ पे मैंने अलग से लिखा हुआ है। तो अगर मैंने और भी मंथ के जो आपको मैं देने वाला हूँ पेड ग्रुप में, उसमें आराम से आप आखिरी में इसको पढ़ के जाइएगा, सारे क्वेश्चन इसी में से फंसने वाले हैं दोस्तों, ठीक है। तो ये जो था ये था करंट अफेयर्स का। इसी तरीके से देखिए मैंने अलग अलग स्कीम्स बनाई हुई हैं, स्कीम, रिपोर्ट्स, यूपी, कंट्री, इसी तरीके से आप भी नोट्स बना सकते हैं वैसे। परंतु जब मैं आपके लिए मेहनत कर ही रहा हूँ तो आप क्यों अपना ज़बरदस्ती का टाइम खराब करेंगे, है कि नहीं। आप तैयारी करिए, बस ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करिए और पेड ग्रुप को ज्वाइन करिए, थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट करिए, आपको बहुत रिटर्न मिलने वाला है, ठीक है। उसके बाद आ जाते हैं हम जो है, जो हम अपनी स्लाइड देख रहे थे, कहाँ गई, हाँ ये रही। सो सबसे जो दूसरी इंपॉर्टेंट थी वो हिस्ट्री का कुछ मैं इंपॉर्टेंट इवेंट्स देख रहा था कि मैंने आपको बताया था ना इंपॉर्टेंट इवेंट्स में से पढ़ना है, है ना। और आप देखिए क्वेश्चन में वही आया, क्रोनोलॉजी पढ़नी है, इंडियन नेशनल कांग्रेस पढ़ना है, तो महाजनपद एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था, वो आया इस बार क्वेश्चन, है ना, जिसका आंसर श्रावस्ती था। और यहाँ पे रजिया सुल्तान के बारे में भी एक आया था। तो मैं आप तो जो है ये क्वेश्चन जो है अटेम्प्ट आप कर सकते हैं बहुत ईजिली अगर आप मेरे नोट्स अगर आप पढ़ते हैं या जो भी हमारा कोर्स होने वाला है उसके अंदर आप बने रहेंगे। मैं उसके अंदर आपको बताऊँ, जो फ्री कोर्स भी है उसके अंदर मैं बताऊंगा कि आपको कहाँ पे फोकस करना है। तो ये बहुत ईजी क्वेश्चन था, जिन्होंने भी जो है अच्छे से तैयारी करी होगी वो कर लेंगे इसको, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको एक बार पेपर दिखा देता हूँ। पेपर कोई ऐसा मैं डिस्कशन हम लोग नहीं करने वाले पूरा, पर मैं आपको दिखाऊंगा कि पेपर की थीम क्या है। ये बहुत ज़रूरी है समझना कि पेपर की थीम क्या है, क्योंकि अगर हम पेपर की थीम नब्स पकड़ लेंगे तो समझ लीजिए कोई भी exam होगा हम उस exam को जो है क्रैक कर सकते हैं, क्योंकि हमें पता चल जाएगा कि एग्जामिनर का माइंडसेट क्या है और हमें तैयारी कैसे करनी है, ठीक है ना। तो सबसे पहली चीज़ है कौशल महाजनपद, जैसे मैंने अभी आपको एक क्वेश्चन दिखाई दिया था। अब देखिए यहाँ पे आया था हाईएस्ट, मैंने आपको क्या बोला था, हाईएस्ट कुछ भी है, स्मॉलेस्ट कुछ भी आपको हमेशा पढ़ना है किसी भी कैटेगरी में, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए माउंट एल्ब्रूस इसका आंसर था, बेसिकली यूरोपियन की सबसे बड़ी पीक है। और ये जो है माउंट अकांगुआ शायद मेरे ख्याल से साउथ अमेरिका का है, है ना, मे बी देख लेंगे इसको बाद में। खैर जो है माउंट एल्ब्रूस जो था वो बेसिकली आप लोग मुझे बताइएगा माउंट अकाउंट कागुआ अजीब सा नाम है ना <laughs> तो ये कहाँ पे है, ठीक है। अगर आप लोग नीचे कमेंट डालिएगा और इसको भी बताइएगा, ये भी बताइएगा कहाँ पर है, बहुत हेल्प होगा आपका भी, खुद आपको भी याद हो जाएगा। तो दूसरी चीज़ है कि यहाँ पे देखिए हाईएस्ट जो था वो माउंटेन पीक के बारे में क्वेश्चन पूछा था यूरोपियन कॉन्टिनेंट में, ठीक है। तो अब जो है सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये थी कि हमें हाईएस्ट हमेशा याद रखना है। अब ज्योग्राफी का जो हमारा अटेम्प्ट रहने वाला है, जो हमारा फोकस रहने वाला है, वो किस पे रहने वाला है। जैसे कि मैं अपने कोर्स में कराऊंगा ही, एक आपको एक क्रम दूंगा कि आपको सबसे पहले पासेस पढ़ने हैं, फिर आपको माउंटेन्स पढ़ने हैं, या जो भी आपको लेक्स पढ़नी है, वेटलैंड्स पढ़ना है, और वेटलैंड पे भी एक क्वेश्चन आया था आज, है ना। तो इस तरीके से आपको पूरी लिस्ट तैयार करानी है और ये सब हम करेंगे इन साठ से सत्तर दिन के अंदर। तो इसलिए चैनल पे बने रहिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, और अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ जरूर शेयर करिए, क्योंकि जितने ज़्यादा लोग होंगे उतना ज़्यादा मुझे मोटिवेशन होगा कि मैं और वीडियोज़ बनाऊँ और आपकी हेल्प करूँ, ठीक है। क्योंकि आप देखिए, मैं आपको यहाँ पे एक बात बताना चाहता हूँ, आप बहुत सारे यूट्यूब चैनल पे देखेंगे आपको सब जो है ना यही बताएंगे, इसके अंदर ये हुआ, ये इसका सही आंसर है, ये गलत आंसर है, अपना जो है कंटेंट पढ़ाते रहेंगे। कोई आपको नहीं बताएगा कि कैसे निकलना है, कि निकालना है एग्जाम। मैं आपको बता रहा हूँ, कोई नहीं बताएगा आपको कि कैसे निकालना है एग्जाम। मैं आपको बता रहा हूँ कैसे निकालना है एग्जाम। मैं आपको मछली नहीं दे रहा हूँ, मैं आपको मछली शिकार करना बता रहा हूँ, ठीक है ना। जैसे एक कहावत है कि teach a person, not give a person a fish but teach him a fish, he will fish, he will not be hungry for the whole life time. मतलब वो कभी भी भूखा नहीं रह सकता अगर उसे फिशिंग करना सिखा दिया। यही मेरा उद्देश्य है, इसलिए मैंने प्रयास चैनल शुरू किया है कि आप लोग सीख जाएँ कि exam को कैसे क्रैक किया जाता है। और अगर आपको जब आप भी क्रैक करें आप ज़रूर मुझे बताइएगा कि आपका exam निकला मेरे इन एफर्ट से, मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होगी, ठीक है। तो इसी तरीके से देखिए, अब मैंने आपको बताया जीविका जो एक इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट स्कीम थी, इसको पढ़ना ही है। मैंने आपको पीछे भी बताया था करंट अफेयर्स में इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट स्कीम्स को पढ़ना है। फिर मैंने आपको बताया था ना जुडिशरी बहुत इंपॉर्टेंट है, जुडिशरी है ना, तो जुडिशरी में देखिए क्वेश्चन आ गया। और ये सब चीज़ें हम करने वाले हैं अपने इस कोर्स में, जो भी सत्तर दिन में कोर्स रहेगा, इसलिए आप बिल्कुल भी घबराएँ मत, ये सब चीज़ें कवर होंगी और आपकी उंगली पर होंगी, है ना। क्योंकि मैं इतना ज़्यादा आप लोगों को बताने वाला हूँ हर एक एक चीज़ को अंदर तक बिल्कुल वीडियो में बताऊंगा फ्री में, और जो लोग पेड करने वाले हैं उनके लिए तो मैं नोट्स भी दे रहा हूँ अपने, ठीक है, और उनको अलग से ऑडियोज़ भी दूंगा कि आपको कैसे पढ़ना है कैसे नहीं पढ़ना है, बिल्कुल ध्यान देने वाला हूँ। क्योंकि देखिए मैं खुद चाहता हूँ कि मैंने कोर्स शुरू किया, पहला कोर्स है मेरा, तो मैं उसके अंदर अच्छा रिजल्ट लेके आऊँ, है ना, मुझे भी अच्छा लगेगा मेरे जो स्टूडेंट्स हैं वो उनका exam, उनका कहीं नौकरी लग गई, सरकारी नौकरी, मुझे कितनी प्रसन्नता होगी। तो इसलिए भी मैं उसके अंदर पूरा अपना हंड्रेड परसेंट देने वाला हूँ। और यहाँ पे देखिए सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, जैसे मैंने बताया इंपॉर्टेंट इवेंट जितने भी हिस्ट्री में आपको पढ़ने हैं, है ना, सविनय अवज्ञा आंदोलन, ऐसी क्विट इंडिया भारत छोड़ो आंदोलन, है ना, जो भी बड़े बड़े आंदोलन हुए या जो भी रेजोल्यूशन पास हुए वो सब हमें पढ़ने हैं, और उसके अंदर क्या नहीं पढ़ना है क्या छोड़ना है वो मैं आपको पूरा बताऊंगा कोर्स के अंदर। फिर देखिए धारावी, ये तो जीके क्वेश्चन था, ये आपको ऐसे ही पता होना चाहिए, ठीक है। फिर ये आया था फर्स्ट, देखिए मैंने बोला फर्स्ट साइबर क्राइम प्रिवेंशन कहाँ पे, गांधीनगर में, ये तो मैंने आपको बता दिया शायद। और ये फर्स्ट देखिए पंचायती राज, जो, जो भी कैटेगरी हम पढ़ रहे हैं, पंचायती राज पढ़ रहे हैं, चाहे पॉलिटी में पढ़ रहे हो, चाहे हिस्ट्री में पढ़ रहे हो, जो भी फर्स्ट हुआ है स्मॉलेस्ट हुआ है, आपको सब पढ़ना है, ठीक है ना। तो उसके बाद यहाँ पे देखिए Which of the following peasant, अब यहाँ पे एक क्वेश्चन है, जैसे ये पंचायती राज का ऐसी हिस्ट्री में क्वेश्चन आया था, पहली बार गन पाउडर किसने इंट्रोड्यूस किया था इंडिया में, और कहाँ पे क्वेश्चन आया था, uppsc में क्वेश्चन आया था। देखिए uppsc भी इस तरह के क्वेश्चन पूछ रहा है, आप समझ रहे हैं ना। आपको मैं देखिए क्या बताना चाह रहा हूँ, मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कैसे सोचना है exam की तैयारी करते समय, आप इसको समझिए, है ना। सिर्फ ये नहीं किताब उठा के रटना शुरू कर देना है, आप अगर ये समझ गए कैसे पढ़ना है, फिर आप जब पढ़ने बैठेंगे ना तो आपका exam निकलेगा एक बार में, गारंटीड है ये। और आज मैंने ये पेपर देख के जो है मुझे थोड़ा बहुत जो भी डाउट था कि आपको मैं जो चीज़ समझाना भूल गया हूँ, वो आज मैं आज को आपको समझा दे रहा हूँ इसके अंदर बहुत अच्छे से, ठीक है। तो आप लोग जो है मेरे नीचे काफ़ी डिस्क्रिप्शन में इन्फॉर्मेशन दी हुई है, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करें, उसके ऊपर मैं ऑडियो भी देता रहता हूँ बीच बीच में क्या क्या इन्फॉर्मेशन है, तो आपको पूरा पता रहेगा कि कैसे जो है क्या करना है। फिर ये है which of the following peasant movement were directly influenced by the non cooperation movement. तो ये तरह, इस तरह का क्वेश्चन आया था ना, असहयोग आंदोलन में प्रभावित किसने किया था, किसान आंदोलन को सीधे तौर पर, तो इसका शायद बरदोली आंसर है। पर ये जो है इंपॉर्टेंट इसलिए है देखिए कि नॉन कॉपरे जो कॉपरेशन मूवमेंट था, जो कि असहयोग आंदोलन था, वो एक इंपॉर्टेंट थीम है। अब आंसर इसका कुछ भी हो उसमें हमें नहीं जाना भी है ना, पर मेन चीज़ ये है कि अभी जो हमें पढ़ना है वो चीज़ ये है कि असहयोग आंदोलन इंपॉर्टेंट है, है ना, यहाँ से हमें पढ़ना। अब देखिए यहाँ पे क्या आया, कांजली वेटलैंड। तो अभी हमने ऊपर क्या देखा था, हमें सारे माउंटेन्स पढ़ने हैं, ठीक है, इसी तरीके से हमें सारे वेटलैंड पढ़ने हैं। इसी तरीके से हमको क्या पढ़ना है, नेशनल पार्क्स पढ़ने हैं, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मैं आपको बताऊंगा कौन से इंपॉर्टेंट है, है ना। वैसे तो बहुत सारे हैं, सारे तो ना याद कर पाएंगे, परंतु कुछ इंपॉर्टेंट जो आपको याद होने चाहिए, है ना। फिर कौन कौन से बायोस्फीयर रिजर्व्स हैं इंडिया में, इस तरीके से काफ़ी कुछ है इंडिया में, तो वो हमको ज्योग्राफी में पढ़ना पड़ेगा। लिस्ट ज्योग्राफी में बेसिकली जो मैंने देखा एक अप्रोच कि कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन कम थे थोड़े, पर allahabad high court में थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन पूछता है, मैं उसके ऊपर आपको विशेष बताऊँगा कि आपको कैसे ध्यान देना है उसको, ठीक है। फिर क्या था, who was the president of Indian National Congress. तो इंडियन नेशनल कांग्रेस एक इंपॉर्टेंट थीम थी, मैंने आपको पीछे अपने वीडियोस में भी बताया था कि इंडियन नेशनल कांग्रेस पढ़ना है हमें, ठीक है। पर ठीक है कोई नहीं, यहाँ पे देखिए एक बहुत अच्छा क्वेश्चन आया था हरिदास जयंती, ये अभी हुआ था, आपको अगर पता हो रिसेंटली हुआ था। हरिदास जो है एक बहुत बड़े सेंट हैं, संत हैं बेसिकली, वृंदावन में रहते हैं और भक्त हैं भगवान कृष्ण के। और जो बांके बिहारी मंदिर बहुत मशहूर मंदिर है वहाँ का, आपने देखा होगा उनकी फ़ोटो भी, फ़ोटो मतलब तो नहीं रहती बांके बिहारी जी की, एक मतलब एक इमेज ही बनाई जाती है। तो वो जो, जो भगवान की जो वो अर्च विग्रह हैं बेसिकली, वो उन्होंने अपनी भक्ति से प्रकट करे थे। तो ये अभी हरिदास जयंती वहाँ में मनाई गई थी वृंदावन, इसका शायद वृंदावन आंसर होना चाहिए। तो ये था, तो बेसिकली ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन था और काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था। तो ये थोड़ा टफ मैं कहूँगा क्योंकि जिसने पढ़ा होगा वही कर पाएगा और तुक्का इसमें लगाना तो समझ लीजिए गलती होगा। और फिर एक क्वेश्चन था लार्जेस्ट, जैसे मैंने आपको बोला ना लार्जेस्ट आपको पढ़ना है। फिर देखिए परंपरागत कृषि विकास योजना, ये क्या गवर्नमेंट की फ्लैगशिप स्कीम है, बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम है, है ना। तो जो है ये ऑर्गेनिक फार्मिंग से शायद रिलेटेड है, तो इसलिए जो है ये पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। हमें जितनी भी स्कीम्स है गवर्नमेंट की वो मैं आपको लिस्ट दूंगा अपने पेड ग्रुप में, आप बस उनको देख के जाइएगा क्या करती हैं और क्या कब लॉन्च हुई, कब कब क्या क्या चल रहा है उसका, ठीक है। वो मैं आपको खुद दे दूंगा, वो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। फिर ये तो एक जनरल जीके क्वेश्चन था। फिर ये बहुत ही इजी क्वेश्चन था और इसका आंसर डॉटर होना चाहिए, पुत्री इसका आंसर है। और यहाँ पे एसेंशियल कमोडिटी, ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन था, क्या चीज़ होती है, इसका आंसर म्यांमार था। पर मैं आंसर नहीं बताना चाहता हूँ, बस मैं आपको एक झलक देना चाहता हूँ क्या क्या इंपॉर्टेंट है, है ना। जैसे यहाँ पे देखिए I N S Sindhu वीर, ये इंपॉर्टेंट क्यों था, अभी मैं थोड़ा आपको बताता हूँ। ये पहली बार इंडिया ने जो था म्यांमार को कोई सबमरीन दी है, ये एक ऐसी सबमरीन थी, तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट था, ठीक है। तो इसलिए हमें ये पढ़ना एग्जाम में, अगर हम जैसे कि मान लीजिए हम जब भी करंट अफेयर्स पढ़ रहे हैं तो हम ये ध्यान दें कि अगर इंडिया कोई चीज़ पहली बार किसी नेबर के साथ कर रही है तो वो भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। फिर ये प्रेसिडेंट रूल जिसमें बोला प्रेसिडेंट, जुडिशरी, ये सब इंपॉर्टेंट है, आपको ये पढ़ने पड़ेंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो भी हम कोर्स शुरू करने वाले हैं ना, इस कोर्स के अंदर जो फ्री कोर्स भी है उसके अंदर भी मैं आपको बताऊंगा क्या क्या पढ़ना है, क्या क्या नहीं पढ़ना है, क्या क्या छोड़ना है, ये चीज़ ध्यान एक एक दिन पे, ठीक है। तो आपको पढ़ते रहना है रोज़, आपको बस इतना दृढ़ता से रखना है स्टूडेंट्स कि आपको रोज़ पढ़ना है, है ना। अगर आप पढ़ेंगे नहीं तो मेरा बनाना सब बेकार हो जाएगा, ये बात ध्यान रखिए। आप लोग को पढ़ना है और exam निकालना है, ठीक है। फिर ये सारे क्वेश्चन आए थे, तो कुल मिला के मैं पेपर तो पूरा डिस्कस नहीं करूँगा, पर अगर आपने इसके अंदर 80 अटेम्प्ट करा है तो अच्छा रहेगा वो। बाकी तो कट ऑफ कम भी जा सकता है, ज़्यादा भी जा सकता है, क्या पता किसको, है ना, यूपी का तो हाल। तो बेसिकली ये रहा, ठीक है। तो ये तो था हमारा जो exam का हमारा अप्रोच, जो कि हमारा राइट माइंडसेट होना चाहिए। तो वही चीज़ मैं आपको आगे बताने वाला हूँ कि आगे हमें करना क्या है। तो जैसे कि आपने देखा कि जो भी मैंने आपको कल बताया था, जो मैं इतने दिनों से आपको बता रहा हूँ, वो बिल्कुल एकदम टू the point रहा इस पेपर में। वो यही था कि एक हमको राइट अप्रोच रखना है, है ना। और वही अप्रोच मैंने आपको इस पेपर में दिखाया आपको, जो हमारा अप्रोच एकदम राइट है और exam में इसी से ही क्वेश्चन आ रहे हैं। बस आपको क्या करना है, एक राइट माइंडसेट से तैयारी करनी है ना। आपको परेशान नहीं होना है, एकदम कन्फ्यूजन में नहीं रहना है, ज़्यादा इधर उधर नहीं पढ़ना है। जो मैं आपको बताऊंगा आपको उसको फॉलो करना है और अच्छे से अपने नोट्स बनाने हैं और तैयारी करते रहना है, ठीक है। दूसरी चीज़ क्या है, कंटिन्यूअस प्रिपरेशन, मतलब आपको जो भी प्रिपरेशन करनी है, ऐसा नहीं कि आज दो दिन करा मेरा, आपने वीडियो देखा, पढ़ाई करी, तीसरे दिन गायब हो गए, दोस्त के साथ चले गए, ये सब नहीं। आपको पढ़ाई करनी है। आप मुझे बस ये 70 दिन दे दीजिए, 60 से 70 दिन, मैं आपको सुनिश्चित करता हूँ कि आप बहुत कुछ सीख जाएंगे। और अगर आपने पेड ग्रुप ज्वाइन कर लिया तो मैं आपको तराश दूंगा, समझ रहे हैं। तो आप इतना बस दे दीजिए, 60 से 70 दिन आप इस चैनल पे बने रहिए, आपको ये 60 से 70 दिन याद रहेंगे अपने जीवन के कि मैंने अपने जीवन के 60 से 70 दिन इन्वेस्ट किए और आज मैं जो है सरकारी नौकरी लेके बैठा हूँ या बैठी हूँ। ये बात ध्यान रखिएगा आप। फिर कंटिन्यूअस फीडबैक और कमिटमेंट बढ़ी। देखिए ये दो तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने डाला यहाँ पे। जब भी आप तैयारी कर रहे हैं, आपको करना क्या है, जब भी आप तैयारी कर रहे हैं अपने आप से फीडबैक लीजिए, यानी कि आप क्वेश्चंस लगाइए, है ना। अगर आपको क्वेश्चन जहाँ से भी मिले आप उनको लगाइए। अगर आपको क्वेश्चन नहीं मिल रहे हैं, आप हमारा प्रयास का जो पेड ग्रुप मैंने शुरू किया है, इन्फॉर्मेशन नीचे डिस्क्रिप्शन में है, आप उसको ज्वाइन करें टेलीग्राम ग्रुप को, आपको पूरा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। हम आपको क्विज़ दे रहे हैं हर हफ्ते, allahabad high court A R O R O के लिए पूरा क्विज़ दे रहे हैं, आपको उन क्विज़ को सॉल्व करना है। आपने जो पढ़ा आप देखिए आपको आ रहा है कि नहीं आ रहा है। उसके बाद मैं उन क्विज़ को देखूंगा आपने क्या किया है उस पेपर में, और मैं फिर आपको पर्सनली कॉल या मैसेज या भी जो भी जिससे आपको ईजी रहेगा वो करके आपको समझाऊंगा कि आपने ये चीज़ अच्छे से नहीं पढ़ी, आप इसको एक बार देख लीजिए, समझ रहे हैं, ये चीज़ आपकी छूट गई, आपने ध्यान नहीं दिया, इसको अच्छे से पढ़ लीजिए। फिर आपको मैं कुछ दिन दूंगा, आपको उसको पढ़ना होगा। तो इस तरीके से आप जो है अपनी कमियों पे काम कर सकते हैं, ये कंटिन्यूस फीडबैक होता है। इसीलिए अगर आप पेड ग्रुप करना चाहें पेड ग्रुप कर लिए, अगर आपका कोई ऐसा मित्र हो जो आपको ये कर पाए कंटिन्यूसली तो आप उसके साथ भी फ्री में कर सकते हैं, पर आपको ये ज़रूरी है करना अगर आप जल्दी तैयारी करना चाहते हैं, जल्दी exam क्रैक करना चाहते हैं। फिर है कमिटमेंट बड़ी, कोई एक ऐसा मित्र ढूंढिए, कोई अपना फ्रेंड, कोई आपके आसपास हो या कोई आपके फादर हो, ये जो आपको बोलता रहे कि देखो पढ़ना है, डिटर्मिनेशन लूज़ नहीं करना है, या जो भी है, मतलब फादर मदर जो भी पेरेंट्स हो या कोई कोई ऐसा होना चाहिए जो आपको हमेशा पीछे लगा रहे आपके, है ना, एक गाइडेंस दे आपको, एक, एक आपको स्ट्रेंथ दे, सपोर्ट दे।
और ये चीज़ भी हमने, अगर आपको नहीं है तो आप हमारे पेड ग्रुप को ज्वाइन करिए, मैं आपको कंटिन्यूसली गाइडेंस देने वाला हूँ, कंटिन्यूसली आपको बताने वाला हूँ कि आप देखो यहाँ पे देखो जल्दी इसको करेक्ट कर लो, यही एग्ज़ाम में बहुत इंपॉर्टेंट है, ये प्रॉब्लम हो सकती है, निराश नहीं होना है या जो भी है, मैं आपके ऊपर पूरी नज़र रखने वाला हूँ इन साठ से सत्तर दिन तक। अगर आप पास है बहुत अच्छा, नहीं है तो पेड ग्रुप पे ज्वाइन कर लीजिए, हम एक बहुत ही अच्छा कम्युनिटी इसको बना देंगे। फिर तीसरी चीज़ है कि सेल्फ कॉन्फिडेंस। देखिए दोस्तों, मैंने देखा है स्टूडेंट्स इतना ज़्यादा आप लोग डीमोरलाइज, आज भी मैं जब एग्ज़ाम के सेंटर के बाहर खड़ा हुआ था, अपने भाई को लेने गया था जिसने पेपर दिया था, अब मैं वहाँ पे जो भी अभ्यर्थी थे मैं उनसे पूछा कैसा हुआ, कह रहे हैं ठीक है, पता नहीं होगा नहीं। ये कैसे कॉन्फिडेंस, ऐसे तैयारी करके आप जाएंगे या सोच तो आपका कभी नहीं होने वाला है। अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखिए कि मैं इसको तैयारी किया हूँ, मैंने साठ से सत्तर दिन दिए हैं, मैंने एक एक क्विज़ लगाया है, मैंने टेस्ट सॉल्व करे हैं, मैंने पूरा गाइडेंस प्रोग्राम कंटिन्यूसली फॉलो किया है और मुझे चीज़ें आती हैं और मैं एग्ज़ाम क्रैक करूँगी करूँगी। ये होता है कॉन्फिडेंस जो मैं आपके अंदर डेवलप कर दूंगा। आप देखते जाइए, बस आप साठ सत्तर दिन बने रहिए। और इन सब चीज़ों के अगर आपको लगता है कहीं भी आपको मेरी ज़रूरत है तो आप प्लीज़ जो है आप कुछ इन्वेस्टमेंट करिए, बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट तो है भी नहीं, आप प्लीज़ पेड कोर्स ज्वाइन करिए और आपको सच बता रहा हूँ, आप एकदम सत्तर दिन बाद तैयार होंगे इंडिया जो यूपी में कोई भी एग्ज़ाम क्रैक करने के लिए। तो दोस्तों ये तो रहा आज के वीडियो का जो मैंने पूरा आपको फीडबैक दिखाया, किस तरीके से एग्ज़ाम हुआ और हमारा जो अप्रोच है वो किस तरह सही है और जो है आप कैसे अच्छे एग्ज़ाम में जो है मार्क्स ला सकते हैं आने वाले टाइम में और कैसे क्रैक होगा और आपको क्या-क्या करना है, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो लग, अच्छा लगा हो तो प्लीज़ कमेंट करिएगा नीचे आपको कैसा लगा, आप प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मुझे प्लीज़ बताइएगा ज़रूर, क्योंकि इससे ही मुझे मोटिवेशन मिलता है, मैं और वीडियोस आपकी हेल्प कर पाऊँ। Thank you so much, thank you for watching.